हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे national commissions and committees on education की कुछ इंपॉर्टेंट कमेटियाँ और कुछ इंपॉर्टेंट कमीशंस को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो मेनली आपको आगामी H P U B Ed entrance और S P U B Ed entrance में ये क्वेश्चन, ये टॉपिक जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आपने करना क्या है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं, क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HPU और SPU B.Ed entrance की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो, वहाँ पर आपको सभी सेक्शंस की वीडियोज़ आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि national commission and committees on education के आपको कुल बीस क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है, टोटल बीस मार्क्स के ये क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन जो होंगे, ये आज जो हम टॉपिक जो डिस्कस करेंगे, ये इनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको एग्ज़ाम में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं कुछ कमीशंस और कमेटियां हैं कि कौन कौन सी कमेटी, कौन सा कमीशन किस वर्ष आया था। उसके बाद इनको थोड़ा हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं वुड डिस्पैच के बारे में। तो वुड डिस्पैच जो है वो अठारह सौ चौवन में आया था, ये आपने नोट कर लेना है। वुड डिस्पैच जो था वो 1854 में आया था। इसको हम उसके बाद थोड़ी देर बाद इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। पहले बात कर लेते हैं कौन सा कमीशन किस वर्ष आया था। उसके बाद हंटर कमीशन जो था, हंटर एजुकेशन कमीशन जो था वो अठारह सौ बयासी में आया था, 1882 में आया था, ये भी आपने याद रखना है। हार्टोग कमेटी जो थी, हार्टोग कमेटी ने रिपोर्ट जो थी वो सबमिट की थी उन्नीस सौ उनतीस में। हार्टोग कमेटी जो थी वो उन्नीस सौ उनतीस में आई थी। सार्जेंट, सार्जेंट प्लान जो था, सार्जेंट स्कीम कमीशन जो था वो 1944 में आया था। सार्जेंट कमीशन जो था वो कब आया था, कब आया था? उन्नीस सौ चौतालीस में आया था। उसके बाद बात करते हैं विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग को, जिसे राधाकृष्णन आयोग के नाम से भी जाना जाता है। ये अठारह उन्नीस सौ अड़तालीस में आया था ये, और उन्नीस सौ उनचास में इसने रिपोर्ट जो थी वो सबमिट की थी। उसके बाद बात करते हैं मुदालियर कमीशन के बारे में, मुदालियर आयोग के बारे में। तो माध्यमिक शिक्षा आयोग जो था वो 1952 में आया था, 1953 में इसने रिपोर्ट जो थी वो सबमिट की थी। उसके बाद बात करते हैं कोठारी आयोग के बारे में, जिसे राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के नाम से भी जाना जाता है। उन्नीस सौ चौंसठ में ये आयोग आया था कमीशन, उन्नीस सौ छियासठ में इसने अपनी रिपोर्ट जो थी वो सबमिट की थी। उसके बाद नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन जो थी उन्नीस सौ अड़सठ में आई थी, ये आपने नोट कर लेना है। उसके बाद उसके बाद बात करते हैं शिक्षा कार्य दल के बारे में। तो वर्किंग ग्रुप जो था, शिक्षा कार्य दल जो था वो उन्नीस सौ पचासी में आया था, ये आपने याद रखना है। उसके बाद न्यू पॉलिसी ऑन एजुकेशन, नवीन शिक्षा नीति जो थी वो उन्नीस सौ छियासी में आई थी, ये भी आपने नोट कर लेना है। उसके बाद आचार्य राममूर्ति समिति जो थी वो उन्नीस सौ नब्बे में आई थी, ये आपने नोट कर लेना है। यशपाल समिति जो थी, यशपाल कमेटी जो थी वो नाइनटीन नाइन्टी टू में आई थी, उन्नीस सौ बानवे में आई थी।
उसके बाद संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति modified national policy on education जो थी वो 1992 में आई थी, ये भी आपने याद करना है। तो ये फ्रेंड्स इसका, इनको आपने नोट कर लेना है कौन सा कमीशन कौन सी कमेटी कब आई थी, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, इसका आपने स्क्रीनशॉट ले लेना है, ये जो है वो इम्पोर्टेंट है। अब इनको हम थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं वुड डिस्पैच के बारे में। तो वुड डिस्पैच जो था वो 1854 में आया था। माध्यमिक स्तर पर व्यावसायिक शिक्षा शुरू करके प्रचलित शिक्षा व्यवस्था में सुधार करने पर बल दिया गया, जिससे नेक्स्ट जनरेशन के बच्चे व्यावसायिक जीवन के लिए तैयार हो पाए। इसके, इसकी ये, ये वुड डिस्पैच के वुड डिस्पैच में कहा गया था। उसके बाद वुड डिस्पैच में कहा गया था कि अठारह सौ सत्तावन में भारतीय प्रदेश सीधे ब्रिटिश सरकार के अधीन हो गया और इस इसमें कलकत्ता, मद्रास और बम्बई विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई। ये तो हमने बात की वुड डिस्पैच के बारे में। वुड डिस्पैच जो था वो कब आया था? 1854 में आया था। उसके बाद बात करते हैं हंटर एजुकेशन कमीशन के बारे में। हंटर कमीशन जो था वो कब आया था? अठारह सौ बयासी में आया था। इसकी जो स्थापना थी वह लॉर्ड रिपन द्वारा अठारह सौ बयासी में की गई। व्यावसायिक और व्यापारिक शिक्षा पर बल दिया गया इस कमीशन में। हाई स्कूल में प्रतिवर्ष दो वैकल्पिक परीक्षाओं का आयोजन किया जाने लगा हंटर कमीशन, ये आपने याद रखना है। उसके बाद सरकार ने शिक्षा के प्रबंध के लिए उद्यमियों से अनुदान राशि लेने का नियम बनाया। निजी प्रबंध समितियों की मदद से कई निजी कॉलेज और स्कूल खुले, ये भी आपने याद रखना है हंटर कमीशन में। अठारह सौ छियानवे में अखिल भारतीय शिक्षा सेवा का आरंभ किया गया, जिसमें इंग्लैंड में आयोजित की जाने वाली परीक्षा के माध्यम से ही नियुक्ति होती थी। यद्यपि ये परीक्षा भारतीयों के लिए भी खुली हुई थी, मगर अधिकांश भारतीय इंग्लैंड जाकर परीक्षा देने में जो असमर्थ थे। और हंटर कमीशन ने, आयोग ने सरकार को महिला शिक्षा यानी कि वुमेन एजुकेशन पर जोर देने को कहा था, ये आपने याद रखना है। हंटर कमीशन ने सरकार को वुमेन एजुकेशन पर जोर देने को कहा था। उसके बाद बात करते हैं हम हार्टोग कमेटी के बारे में। हार्टोग कमेटी जो थी वो उन्नीस सौ उनतीस में आई थी। हार्टोग कमेटी एक ऐसी कमेटी थी जिसका गठन साइमन कमीशन ने उन्नीस सौ उनतीस में शिक्षा के क्षेत्र में सुधार हेतु सुझाव देने के लिए किया था। यह इसका आपने स्क्रीनशॉट लेना है, इंपॉर्टेंट है ये। आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं कि कौन सी कमेटी थी जिसका गठन साइमन कमीशन ने उन्नीस सौ उनतीस में शिक्षा के क्षेत्र में सुधार हेतु सुझाव देने के लिए किया था, तो वो हार्टोग कमेटी थी। और इसके, इसका जो अध्यक्ष था वे कौन थे? वे हार्टोग था, ये आपने याद रखना है। अधिकांश विद्यार्थी जो पहली कक्षा में प्रवेश लेते थे, चौथी पांचवी कक्षा तक पहुँचते पहुँचते पढ़ाई बीच में ही छोड़ देते थे। अतः कमेटी ने इसे अपव्यय को रोकने के लिए सरकार को कुछ सुझाव दिए थे।
और माध्यमिक शिक्षा में औद्योगिक और वाणिज्यिक विषयों पर जोर देने को कहा गया था हार्टोग कमेटी में। तकनीकी, वाणिज्य और कृषि हाई स्कूल जो थे वो स्थापित किए गए थे, ये भी आपने याद रखना है। तो यहाँ से जो क्वेश्चन है वो आपसे पूछ सकते हैं कि साइमन को किस कमेटी, कौन सी ऐसी कमेटी थी जिसका गठन जो था वो साइमन कमीशन ने उन्नीस सौ उनतीस में शिक्षा के क्षेत्र में सुधार हेतु सुझाव देने के लिए किया था। उसके बाद बात करते हैं सार्जेंट प्लान के बारे में, सार्जेंट स्कीम के बारे में। तो वर्ष 1935 में भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा प्राथमिक सरकारों को स्वायत्तता दी दे दी गई। इसका समय उच्च शिक्षा का बहुत हद तक विस्तार हुआ, मगर माध्यमिक शिक्षा अब भी धीमी थी। 1944 में भारत सरकार के शिक्षा सलाहकार सर जॉन सार्जेंट ने शिक्षा की एक महत्वपूर्ण और विस्तृत योजना की, जो सार्जेंट योजना के नाम से जानी जाती है। सार्जेंट प्लान की सिफारिशें जो थी, रिकमेंडेशन जो थी, वे उनको भी हम बात कर लेते हैं। उसमें क्या क्या रिकमेंडेशन थी, क्या क्या सिफारिशें थी। तो इसमें कहा गया था कि हाई स्कूल को पुनर्गठित किया जाए और इसे दो प्रकार से बांटा जाए। पहले में कलाओं और मूल विज्ञानों की शिक्षा दी जाए और दूसरे प्रकार के तकनीकी हाई स्कूल में विज्ञान के साथ साथ औद्योगिक और वाणिज्यिक शिक्षा पढ़ाई जाए, विषय जो है वो पढ़ाई जाए। उसके बाद उसमें कहा गया था कि छः से ग्यारह वर्ष तक के बालक बालिकाओं के लिए व्यापक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था हो। ग्यारह से सत्रह वर्ष की उम्र तक के लिए छः वर्षों की शिक्षा की व्यवस्था हो, ये भी इसमें कहा गया था। इंटरमीडिएट कक्षाओं तक की पढ़ाई हाई स्कूलों में हो और स्नातक स्तर पर तीन वर्ष वर्षों का पाठ्यक्रम हो, इसमें कहा गया था। कॉलेजों में प्रबंध कॉलेजों में प्रवेश संबंधी नियम निर्धारित किए जाए तथा देश में एक राष्ट्रीय नव नवयुवक आंदोलन आरंभ किया जाए, जिसका उद्देश्य अपने शरीर का निर्माण और देश सेवा की भावना की शिक्षा देना हो। और ग्रामीण पाठ्यचर्या में पाठ्यचर्या में कृषि पर बल देना होगा। बालिका शिक्षा के क्षेत्र में एक वैकल्पिक विषय जोड़ा जाए, जिसका जो नाम था वे गृह विज्ञान था, होम साइंस था। ये सार्जेंट रिपोर्ट में कहा गया था, इसकी सिफारिशें थी। और सार्जेंट योजना के अनुसार देश में 40 वर्षों के अंतर्गत शिक्षा के पुनर्निर्माण का कार्य पूरा किया जाना था, परंतु कालांतर में इसकी अवधि घटाकर 16 वर्ष कर दी गई। इसकी भी नौबत नहीं आई क्योंकि जल्द ही भारत स्वतंत्र हो गया और स्वाधीन सरकार, भारत सरकार ने नई, ये नई शिक्षा नीति जो थी वो अपनाई थी। पूर्वोत्तर वर्णन वर्णन से अंग्रेज सरकार द्वारा भारत में शिक्षा, विशेषकर अंग्रेजी शिक्षा के लिए किए गए प्रयासों की जानकारी प्राप्त होती थी। शिक्षा प्रसार में उन्नीसवीं से बीसवीं सदी में स्वयंसेवी संस्थाओं और प्रमुख व्यक्तियों ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उदाहरण के लिए रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन की स्थापना की। इस पर, इसी प्रकार आर्य समाज ने वैदिक शिक्षा के पुनरुत्थान के लिए प्रयास किया और अनेक स्थानों पर शिक्षा को राष्ट्रीय आधार पर चलाने के लिए राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना की गई। इन सारे प्रयासों के परिणाम स्वरूप उन्नीसवीं बीसवीं शताब्दी में भारत में शिक्षा की पर्याप्त जो थी वो प्रगति हुई थी।
ये तो हमने सार्जेंट रिपोर्ट के बारे में बात कर ली। उसके बाद बात करते हैं विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के बारे में। यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन को और किस नाम से जाना जाता है? राधा कृष्णन आयोग के नाम से जाना जाता है। उन्नीस सौ अड़तालीस में आया था, उन्नीस सौ उनचास में इसने रिपोर्ट जो थी वो सबमिट की थी। अब बात करते हैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो स्वतंत्रता मिलने के पश्चात भारत सरकार का ध्यान जो था वो शिक्षा की तरफ गया। भूतपूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की अध्यक्षता में नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस में एक कमीशन बहाल किया गया। इस आयोग को विश्वविद्यालय शिक्षा पर अपनी रिपोर्ट देनी थी तथा आवश्यक सुझाव भी देने थे। आयोग ने अपना प्रतिवेदन जो था वो अगस्त उन्नीस सौ उनचास में प्रस्तुत किया। इसकी जो सिफारिशें दी हुई क्या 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 थी, इनको भी हम बात कर लेते हैं। इसमें इसकी जो सिफारिशें दी थी कि शिक्षा के क्षेत्र में सांप्रदायिक और संकीर्ण विचारों पर रोक लगाई जाए। इसने शारीरिक प्रशिक्षण और अन्य सामूहिक क्रियाओं पर बल दिया। आयोग ने इस बात पर विशेष जोर दिया कि माध्यमिक स्तर पर ही सामान्य शिक्षा के अलावा भौतिक वातावरण से पूर्ण परिचय के अंतर्गत भौतिक तथा शारीरिक विज्ञान के मूल सिद्धांत की जानकारी दी जाए और संचार साधन के रूप में भाषा का स्पष्ट प्रभाव और प्रभावी रूप से प्रयोग किया जाए। उसके बाद स्नातक पाठ्यक्रम की अवधि तीन वर्ष होनी चाहिए और इसी ये आयोग का सुझाव था। विद्यार्थियों के लिए पर्याप्त छात्रवृत्तियों की व्यवस्था हो, शिक्षकों की विभिन्न श्रेणियाँ हों जैसे प्राध्यापक, प्रवाचक, व्याख्याता और शिक्षक, ये इसकी और विश्वविद्यालय पूर्व प्री यूनिवर्सिटी जो है वो बारह वर्ष का अध्ययन हो, ये इसकी सिफारिशें थी। विश्वविद्यालयों में परीक्षा दिन दिनों के अतिरिक्त कम से कम 180 दिन पढ़ाई होनी चाहिए जो ग्यारह ग्यारह सप्ताहों के तीन सत्रों में बटी चाहिए। सामान्य शिक्षा के अतिरिक्त व्यावसायिक शिक्षा पर बल दिया जाना चाहिए। प्रशासनिक सेवाओं के लिए स्नातक की उपाधि जो है वो अनिवार्य हो। शिक्षा को समवर्ती सूची में रखा रखा जाए, ये भी इसकी सिफारिश थी राधाकृष्णन आयोग की। स्नातकोत्तर प्रशिक्षण और शोध तथा स्त्री शिक्षा का विकास हो। विश्वविद्यालय के अध्यापकों के वेतनों में वृद्धि की जाए और एक विश्वविद्यालय अनुदान आयोग बनाया जाए जो देश में विश्वविद्यालय शिक्षा की देखरेख करें, जिसको अब यूजीसी के नाम से जाना जाता है। सरकार ने राधाकृष्णन आयोग के अनेक सुझावों को स्वीकार कर आवश्यक कदम उठाए। सरकार का सबसे महत्वपूर्ण कार्य था उन्नीस सौ तिरपन में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना करना। आगे चलकर स्वतंत्र भारत में शिक्षा के क्षेत्र में अन्य प्रयास भी हुए और अभी भी किए जा रहे हैं। ये तो हमने बात कर ली राधाकृष्णन आयोग के बारे में। अब बात करते हैं मुदालियर आयोग के बारे में, जिसे माध्यमिक शिक्षा आयोग के नाम से भी जाना जाता है। तो माध्यमिक शिक्षा के ढांचे में सुधार के लिए डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में उन्नीस सौ बावन में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की गई। ये आपने याद रखना है। मुदालियर आयोग को और किस नाम से जाना जाता है? सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन के नाम से जाना जाता है।
और माध्यमिक शिक्षा के ढांचे में सुधार के लिए डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में सन उन्नीस सौ बावन में 1952 में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की गई। पाठ्यचर्या में विविधता लाने, एक मध्यवर्ती स्तर जोड़ने, त्रिस्तरीय स्नातक पाठ्यक्रम शुरू करने इत्यादि की सिफारिश दी गई। और एमसीक्यू परीक्षण पद्धति को बनाया जाए, इसमें कहा गया था। संख्यात्मक अंक देने के बजाय सांकेतिक अंक दिए जाए। उच्च तथा उच्चतर माध्यमिक स्तर की शिक्षा के पाठ्यक्रम में एक कोर सब्जेक्ट रहे जो अनिवार्य रहे, जैसे गणित, सामान्य ज्ञान, कला, संगीत एटसेट्रा जो है। ये तो हमने बात कर ली मुदालियर कमीशन के बारे में, जिसे सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद बात करते हैं हम कोठारी आयोग के बारे में। इम्पोर्टेंट है ये ये आपने ध्यान से पढ़ना है। कोठारी कमीशन से जो था वो क्वेश्चन पूछा गया था। कोठारी आयोग को नेशनल एजुकेशन कमीशन के नाम से जाना जाता है। तो इसके, इसकी अध्यक्षता जो थी वो प्रोफेसर दौलत सिंह कोठारी ने की थी। जो कोठारी आयोग के जो चेयरमैन थे वे कौन थे? वे दौलत सिंह कोठारी थे। इस आयोग के मूल में तीसरी पंचवर्षीय थर्ड फाइव ईयर प्लान योजना रही। इस आयोग में मूल के मूल में तीसरी पंचवर्षीय योजना थर्ड फाइव ईयर प्लान योजना रही, जिसने बहुत स्पष्ट शब्दों में देश की शिक्षा पद्धति के पुनर्विचार की बात पर बल दिया था। और कोठारी आयोग जो था, पहला ऐसा आयोग था जिसने विस्तार से भारतीय शिक्षा पद्धति का अध्ययन किया। इसके परिणाम स्वरूप ही वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में राष्ट्रीय शिक्षा नीति अस्तित्व में आ सकी, ये आपने याद रखना है। उसके बाद लगभग सभी एजुकेशन रिलेटेड एस्पेक्ट्स की तरफ ध्यान खींचा गया, जैसे नारी शिक्षा होगी, शिक्षा में होने वाली वित्तीय समस्याओं पर विचार, शिक्षा के प्रति जागरूकता आदि। तो ये तो कोठारी कमीशन के बारे में बात कर ली हमने। उसके बाद बात करते हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति, नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन जो थी, पहली जो थी वो कब आई थी? उन्नीस सौ अड़सठ में आई थी। अब इसको हम बात कर लेते हैं। कोठारी आयोग की सिफारिशों के संबंध में लोकसभा में व्यापक चर्चा हुई। कालांतर में वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में राष्ट्रीय शिक्षा नीति के क्रियान्वयन की केंद्रीय मंत्री मंत्रिमंडल ने स्वीकृति दी। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति की प्रमुख बातें थी उन्नीस सौ अड़सठ की, वे क्या थी कि सामान्य रूप से देश के सभी भागों में शिक्षा का समान ढांचा अपनाना लाभप्रद होगा, जो कि ten plus two plus three पर आधारित होगा। शिक्षा में निवेश को धीरे धीरे बढ़ाया जाना चाहिए। कमजोर वर्ग के छात्रों को पढ़ाई के लिए प्रेरित करने के लिए छात्रवृत्ति योजनाएँ बढ़ाई बढ़ाई जाएँ। विद्यालय शिक्षा में विज्ञान, तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा को विशेष महत्व दिया जाए। चौदह वर्ष की आयु तक अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा, ठीक है, यह नेशनल पॉलिसी एजुकेशन में उन्नीस सौ अड़सठ में कहा गया था। विज्ञान और अनुसंधान की शिक्षा का सामान्यीकरण हो। पाठ्य पुस्तकों पाठ्य पुस्तकों को अधिक उत्तम बनाना और सस्ती पुस्तकों का उत्पादन, राष्ट्रीय आय का छः परसेंट शिक्षा पर व्यय करना, ठीक है, ये तो जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी उन्नीस सौ अड़सठ के बारे में इसकी सिफारिशें थी। उसके बाद बात करते हैं वर्किंग ग्रुप के बारे में, शिक्षा कार्यदल के बारे में, ये आपने नोट कर लेना है, इंपॉर्टेंट है। तो इसके जो अध्यक्ष थे वे प्रो, प्रोफेसर कुल कुलदे स्वामी थे। इसका उद्देश्य जो था वो व्यावसायिक और तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देना था। वर्किंग ग्रुप का कृषि पाठ्यक्रम, व्यवसाय और वाणिज्य पाठ्यक्रम, इंजीनियरिंग तथा प्रौद्योगिक पाठ्यक्रम आदि के लिए सिफारिशें प्रस्तुत की थी शिक्षा कार्यदल ने, वर्किंग ग्रुप ने 1985 में। उसके बाद बात करते हैं new policy on education NPE उन्नीस सौ छियासी के बारे में बात करते हैं। तो उन्नीस सौ दशक का भारत में राजनीतिक रूप से उथल पुथल का दौर रहा तो रहा ही, सामाजिक, आर्थिक, विज्ञान, वैज्ञानिक तथा तकनीकी क्षेत्र में भी देश को नई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। शिक्षा के पुनरीक्षण तथा पुनर्निर्धारण की आवश्यकता महसूस की जाने लगी। इस संदर्भ में शिक्षा की चुनौती नीतिगत परिप्रेक्ष्य challenges in education policy perspective नाम से एक वस्तुस्थिति प्रपत्र भारत सरकार द्वारा बनाया गया। उन्नीस सौ छियासी में ये नवीन शिक्षा नीति के रूप में परिणत हुआ, जिसकी प्रमुख जो फीचर्स थे, विशेषताएं थी, वे क्या थी। अब बात करते हैं विशेषताओं के बारे में। तो इक्कीसवीं सदी की आवश्यकताओं के अनुरूप बच्चों में आवश्यक कौशलों तथा योग्यताओं का विकास करना, एक गतिहीन समाज को ऐसा संपद संपदनशील समाज बनाना जो प्रतिबद्ध हो, विकासशील हो तथा परिवर्तनशील हो। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार ही सारे देश में शिक्षा का समान ढांचा लागू हो, जो ten plus two plus three पर आधारित हो। इसके अलावा राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था में एक जैसी केंद्रीय पाठ्यक्रम पर बल दिया जाए। प्रारंभिक शिक्षा को सर्वव्यापी बनाना, शिक्षा का सामाजिक प्रसंग होना चाहिए और पाठ्यचर्या ऐसी बनाई जाए जिससे विद्यार्थियों के मन में संविधान में दिए गए उत्तम सिद्धांतों को विद्यार्थी अपनाए, अर्थात वे राष्ट्रीय विरासत में गौरव अनुभव करें, वे धर्म निरपेक्षता और सामाजिक न्याय के सिद्धांतों के प्रति वचनबद्ध हो, वे देश की एकता और अखंडता के प्रति अनुरुक्त हो, वे अंतर्राष्ट्रीय प्रतिपत्ति एक नियम में ही कट्टर विश्वासी बन जाए। ये जो थी वो इसके सिफारिशें थी किसकी, new education policy, new policy on education उन्नीस सौ छियासी जो थी। उसके बाद बात करते हैं आचार्य राममूर्ति समिति के बारे में। ये उन्नीस सौ नब्बे में आई थी। वर्ष उन्नीस सौ नवासी में केंद्र में संयुक्त मोर्चा सरकार ने सत्ता में आते ही राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में संशोधन की एक कवायद शुरू की थी। इसके जो अध्यक्ष थे वे राममूर्ति थे। शिक्षा को सामाजिक, आर्थिक, क्षेत्रीय और लिंग भेद के कारण पैदा विषमताओं के व्यापक संदर्भ में देखा जाए ताकि समानता तथा सामाजिक न्याय की संप्राप्ति हो सके। शिक्षा में मॉड्यूल और सेमेस्टर पद्धति अपनाई जाए। स्किल डेवलपमेंट पर जोर दिया जाना चाहिए, ये आचार्य राममूर्ति कमेटी ने कहा था। उसके बाद बात करते हैं यशपाल कमेटी के बारे में। तो यशपाल कमेटी रिपोर्ट जो थी वो उन्नीस सौ बावन में आई थी, नाइनटीन नाइन्टी टू में। इसके अध्यक्ष यशपाल थे। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में शिक्षा प्रणाली में सुधार, प्राथमिक शिक्षा को अधिक सुरुचिकरण तथा गुणवत्तापूर्ण बनाने, छात्रों को समझ में वृद्धि, पाठ्यक्रम का व्यवस्थित करना उद्देश्य, ठीक है, उबाऊ और गुणवत्ताहीन परीक्षा प्रणाली को रुचिकर इंटरेस्टिंग बनाना, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है।
और शिक्षा को तकनीक, तकनीकी से जोड़ा जाए, ये भी इसमें कहा गया था। किसमें? ये यशपाल कमेटी में। उसके बाद बात करते हैं संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बारे में 1992 modified national policy on education. वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में कांग्रेस के पुनः सत्ता में आने पर पिछली सरकार द्वारा शिक्षा नीति में किए गए परिवर्तनों का पुनरीक्षण किया गया। इसके अध्यक्ष जो थे वो श्री जनार्दन रेड्डी थे। प्रत्येक विद्यालय में कम से कम तीन शिक्षकों शिक्षकों का प्रावधान होना चाहिए। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड और स्कूल कॉम्प्लेक्स जैसी योजना को जारी रखा जाए। प्रौढ़ शिक्षा पर जोर और उसी के लिए जिला साक्षरता अभियान, डिस्ट्रिक्ट लिटरेसी मूवमेंट डीएलएम की सिफारिश की गई थी। और लास्ट में बात करते हैं हम राष्ट्रीय शिक्षा नीति, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के बारे में हम बात करते हैं, जो अभी जो लागू है इसके बारे में थोड़ा हम क्विक डिस्कस कर लेते हैं क्या है इसमें परिचय के बारे में, इंट्रो के बारे में। तो एनईपी जो है 2020 का जो लक्ष्य है वह भारत को एक वैश्विक वैश्विक ज्ञान महाशक्ति, ग्लोबल नॉलेज सुपर पावर बनाना है। स्वतंत्रता के बाद से ये भारत के शिक्षा ढांचे में तीसरा बड़ा सुधार है, तीसरा बड़ा सुधार है। इसके, इससे पहले उन्नीस सौ अड़सठ और उन्नीस सौ छियासी में न्यू राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी। उसके बाद पहले की दो शिक्षा नीतियाँ वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ और उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियासी में आई थी। एन और राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस दो हज़ार बीस की जो विशेषताएँ हैं वे क्या है? प्री प्राइमरी स्कूलों से कक्षा बारह तक स्कूली शिक्षा के सभी स्तरों पर सार्वभौमिक पहुँच जो है वो सुनिश्चित करना है। तीन से छः वर्ष के बीच सभी बच्चों के लिए गुणवत्तापूर्ण प्रारंभिक बच, बचपन की देखभाल और शिक्षा सुनिश्चित करना है। और नई पाठ्यचर्याओं और शैक्षणिक संरचना, ये जो इसका जो पैटर्न है वो आपने याद रखना है। Five plus three plus three plus four जो है वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का ये पैटर्न है, ये आपने याद रखना है, एग्जाम में पूछ सकते हैं। उसके बाद नई पाठ्यचर्या और शैक्षणिक संरचना five plus three plus three plus four क्रमशः तीन से आठ वर्ष, आठ से ग्यारह, ग्यारह से चौदह और चौदह से अठारह वर्ष के आयु समूह से सुमेलित है। और इसमें स्कूली शिक्षा के चार चरण शामिल हैं। मूलभूत चरण पाँच वर्ष, प्रारंभिक चरण तीन वर्ष, मध्य चरण तीन वर्ष और माध्यमिक चरण जो है वो चार वर्ष है। कला तथा विज्ञान के बीच पाठ्यचर्या व, व पाठ्येतर गतिविधियों के बीच व्यावसायिक और शैक्षणिक धाराओं के लिए के बीच कोई सख्त अलगाव नहीं है। बहुभाषावाद और भारतीय भाषाओं को बढ़ावा देने पर जोर देने को कहा गया इसमें। और एक नए राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र परख, ये आपने याद रखना है, प्रदर्शन मूल्यांकन, समीक्षा और समग्र विकास के लिए ज्ञान का, ज्ञान की स्थापना, परख की स्थापना की गई। और वंचित क्षेत्रों और समूहों के लिए एक भिन्न लैंगिक समावेशन नीति, निधि और विशेष शिक्षा सत्र के बारे में राष्ट्रीय शिक्षा नीति में कहा गया है, ये आपने याद रखना है।
तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने national commission and committees on education के कुछ इम्पोर्टेंट कमीशन और कमेटियों को हमने इसमें डिटेल में डिस्कस किया, जो ये हमारे पास इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। इनके बारे में हमने थोड़ा हमने डिटेल में डिस्कस किया, जो मैंने आपको HPU और SPU B.Ed entrance, दोनों B.Ed entrance में ये टॉपिक और ये जो क्वेश्चन जो हमने डिस्कस किए, ये जो कमेटीज़ और कमीशंस को डिस्कस किया, इनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको आगामी एग्जाम में HPU B.Ed entrance और SPU B.Ed entrance 2020 24 में। तो फ्रेंड्स, अगर आप HPU और SPU B.Ed entrance की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी, चाहे national commission and committees on education हो, टीचिंग एप्टीट्यूड एंड एटीट्यूड हो, H P G K, Indian G K, Hindi, English, math, reasoning, सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको वहाँ देखने को मिलेगी। तो आपने वहाँ पर जाकर वीडियोस ज़रूर देख लेनी है और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना है, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आपने मेरे यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी टैब में आपने ज़रूर जाना है, वहाँ पर मैं डेली एक या दो क्वेश्चन जो है वो ज़रूर पोस्ट करता हूँ, जिससे आपको वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।